Me like a Hellcat.
Part 15 की शुरुआत में हम बायशाओ को देखते हैं जो कि भागता हुआ शिया के पास आता है एंड उसे देखकर कम्प्लीटली शॉक्ड हो जाता है। आफ्टर that वो अपनी एंड शिया की सभी पुरानी मेमोरीज को याद करता है एंड काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो जाता है। शिया को ऐसे देखकर नानजियाओ एंड सी चैन को भी काफ़ी ज़्यादा बुरा फील होता है, जिसके बाद बाय शाओ सिया को उठाकर वहां से ले जाता है। वहीं दूसरी तरफ कैट डीमन हायून दोबारा अपने मास्टर बायफंग को इस दुनिया में वापस लाने का काम स्टार्ट करती है और जिसके बाद वो जाओजिंग को भी वहीं पे मार डालती है। तभी उसे जाओजिंग के पास सिया का फ़ोन मिलता है और उसमें उसकी लोकेशन ऑन होती है। तभी बाय शाओ शिया को लेकर वहां पे आ जाता है। आफ्टर that वो कैट डीमन हायून से फाइट करना स्टार्ट करता है, बट हायून से फाइट करने से पहले बाय शाओ को उसके चमचों से फाइट करना पड़ता है, जिसके बाद वहां पे सी चैन एंड उसके मास्टर आकर बाय शाओ की हेल्प करते हैं। And finally Bai Shao and cat demon Hayun की फाइटिंग स्टार्ट होती है एंड वो दोनों तो क्या फाइट करते हैं। तभी वहां पे नानजियाओ आती है एंड वो भी बायशाओ की हेल्प करती है। वो कैट डीमन बायशाओ से कहती है कि अगर तुम मुझे जोर से मारोगे तो फिर शिया की फ्रेंड की यहीं पे मौत हो जाएगी। धीरे धीरे वहां पे सभी डीमंस इकट्ठा होने लगते हैं एंड फाइट करते हैं। शी चैन शिया की फ्रेंड को देखकर कहता है कि आखिर ये बायशाओ से फाइट क्यों कर रही है, तो जिस पर उसके टीचर कहते हैं कि उसे किसी डीमन ने पॉजेस कर लिया है। जिसके बाद वो सी चैन को उस डीमन को शिया की फ्रेंड की बॉडी से बाहर निकालने के लिए कहते हैं। पहले तो सी चैन ऐसा करने से मना करता है, बट उसके टीचर के कहने के बाद उसे ऐसा करना ही पड़ता है। जिसके बाद शी चैन जाकर शिया की फ्रेंड को उस कैट डीमन हायून की बॉडी से अलग करता है। सी चैन के मास्टर कहते हैं कि बैफंग बहुत ही जल्दी आने वाला है। जिसके बाद तो कैट डीमन हायून नानजियाओ एंड बायशाओ को एक साथ ही हैंडल कर लेती है। ये सब देखकर शी चैन के मास्टर कहते हैं कि लगता है हायून एंड बैफंग के बीच में कोई ना कोई कनेक्शन जरूर है, because अब हायून पहले से काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो चुकी है। जिसे सुनकर शी चैन कहता है कि अब हम क्या करेंगे, तो जिस पर उसके टीचर कहते हैं कि करना क्या है, फाइट करेंगे। थोड़ी बहुत फाइट करने के बाद सी चैन के मास्टर भी उस कैट डीमन हायून से हार जाते हैं। कैट डीमन बाय शाओ से कहती है कि अपने भाई को देखने के लिए तैयार हो जाओ। सी चैन के टीचर बाय शाओ से कहते हैं कि तुम जाकर स्पिरिट बीड यानी कि मोती को वापस लाओ। आफ्टर that वो सभी फिर से अपना अपना काम करने में लग जाते हैं।
वहीं बाय शाओ स्पिरिट बीड को लाने जाता है। काफ़ी कोशिश करने के बाद एट लास्ट उसे वो मोती मिल ही जाती है। मोती लेने के बाद बाय शाओ जाकर उस कैट डीमन को वहीं पे मार डालता है, जिसके बाद वो शिया के पास जाकर उसे जगाने की कोशिश करता है, जिसे देखकर शीचैन के मास्टर कहते हैं कि शिया एक इंसान है ना कि डीमन, और वो ऑलरेडी मर चुकी है, सो अब ये सब करने की कोई ज़रूरत नहीं है, जिसे सुनकर सब काफ़ी ज़्यादा सैड हो जाते हैं। तभी शी चैन शिया का फ़ोन लाकर बाय शाओ को देता है, जिसमें लिखा होता है कि मैंने आज का दिन तुम्हारे बर्थडे के लिए डिसाइड किया है, सो प्लीज़ केक लाना मत भूलना एंड हैप्पी बर्थडे। ये सब देखकर बाय शाओ काफ़ी ज़्यादा सैड हो जाता है। तभी वहाँ पे क्यूशंग आती है एंड बाय शाओ से कहती है कि स्पिरिट बीड को टेन थाउजेंड डीमंस की पावर मिल चुकी है, इसलिए अब तुम इमोर्टल बन सकते हो और स्पिरिट वीड से यानी कि मोती से अपनी विश मांग सकते हो। तो जिस पर बाय शाओ क्यूसेंग से पूछता है कि क्या ये मोती अभी मेरी किसी भी विश को कंप्लीट कर देगी, तो जिस पर क्यूशंग कहती है कि हाँ बिल्कुल। जिसके बाद बाय शाओ उस मोती से शिया को दोबारा जिंदा करने की विश मांगता है एंड क्यूशंग से कहता है कि एक हज़ार साल पहले मैंने तुम्हें फॉलो किया था, क्योंकि मुझे ऐसा लगा कि एक नाम मिलने के बाद मैं कंप्लीट हो गया हूँ, बट शिया से मिलने के बाद मुझे पता चला कि आखिर प्यार क्या होता है। सिया ने मुझे मेरी लाइफ में काफ़ी कुछ सिखाया है, इसलिए अभी मैं सिर्फ और सिर्फ शिया को ही पाना चाहता हूँ और हमेशा उसी के साथ रहना चाहता हूँ। जिसके बाद क्यूशेंग वहाँ से चली जाती है एंड फाइनली शिया भी अपनी आंखें खोल लेती है एंड बाय शाओ को हैप्पी बर्थडे विश करती है। जिसके बाद वो दोनों एक दूसरे को हग करते हैं एंड वहाँ पे सभी खड़े लोग उन दोनों को देख रहे होते हैं। Then next morning finally Shi Chen के टीचर वापस जा रहे होते हैं, बट वापस जाने से पहले वो शी चैन को काफ़ी कुछ समझा के जाते हैं एंड कहते हैं कि अगर तुम उन डीमन से दोबारा मिले ना तो फिर मैं तुम्हारा मास्टर नहीं, और नेक्स्ट टाइम जब मैं आऊँ ना तब तुम्हारे कंटेनर में टेन डीमंस होना चाहिए, वरना तुम मुझे मास्टर बोलना बंद कर देना। और हाँ, एक आखिरी बात, जब नेक्स्ट टाइम मैं आऊँ ना तब तुम्हारे साथ तुम्हारी गर्लफ्रेंड भी होना चाहिए, otherwise you can stop calling me your master. जिसे सुनकर शी चैन कहता है कि मैं ये बात तो आपसे प्रॉमिस नहीं कर सकता। वहीं दूसरी तरफ नानजियाओ भी जाने का प्लान कैंसिल करती है एंड वापस आ जाती है। जिसके बाद वो बायशाओ का दिया हुआ गिफ्ट देखते हुए कहती है कि बस मुझे चार से पाँच डिकेड्स का इंतज़ार और करना पड़ेगा एंड इतना समय तो पलक झपकाते ही बीत जाएगा एंड इन द एंड मैं ही वो पर्सन हूँ जो हमेशा बायसाओ के साथ रहूंगी। वहीं दूसरी तरफ शीचैन भी शिया की फ्रेंड की काफ़ी ज़्यादा केयर कर रहा होता है एंड एट लास्ट यहाँ पे सी चैन को पता चल जाता है कि शिया की फ्रेंड भी उसके कंटेनर को देख सकती है, क्योंकि शिया की फ्रेंड सी चैन से कहती है कि तुम ये हमेशा अपने साथ क्या लेकर रखते हो यार, कितना गंदा दिखता है। जिसे सुनकर हमारा सी चैन वॉज लाइक, क्या तुम इसे देख सकती हो? तो जिस पर शिया की फ्रेंड कहती है कि हाँ बिल्कुल। जिसे सुनकर तो हमारा शी चैन कम्प्लीटली शॉक्ड हो जाता है एंड अब उसे हमारे शिया की फ्रेंड की आंखों में मतलब कि चेहरे में अपनी वाइफ दिखने लगती है। Then next scene में हम शिया एंड बायशाओ को देखते हैं जहां वो दोनों अपना घर छोड़कर कहीं और शिफ्ट हो रहे होते हैं। जाने से पहले आखिरी बार वो दोनों अपने घर को देखते हैं एंड then चले जाते हैं। Then next scene में हम उन दोनों को साथ में देखते हैं जहां वो दोनों आपस में बातें एंड मस्ती कर रहे होते हैं। बाय शाओ सिया से पूछता है कि आखिर तुम्हारे पास अपना फ़ोन जॉजिंग के बैग में रखने का आइडिया कहाँ से आया? तो जिस पर शिया कहती है कि मुझे ये तो पता था कि आज मैं मरने वाली हूँ, इसलिए मैंने लोकेशन ऑन करके चुपके से अपना फ़ोन जॉजिंग के बैग में डाल दिया ताकि तुम्हें पता चल जाए कि आखिर अभी तुम्हारी मोती यानी कि स्पिरिट बीड कहाँ है, क्योंकि वो मोती तुम्हारी है और मैं नहीं चाहती थी कि वो मोती तुम्हारे अलावा किसी और के पास रहे। और वैसे मुझे भरोसा नहीं था कि मैं दोबारा जिंदा हो जाऊंगी। तुम उस मोती की हेल्प से अपनी इमोर्टल होने वाली विश को कंप्लीट कर सकते थे, बट तुमने मुझे क्यों बचाया? तो जिस पर बादशाह कहता है कि क्योंकि तुमने कहा था ना कि तुम मेरे वापस आने के बाद मेरे लिए खाना बनाओगी, तो इसलिए मैंने डिसाइड किया कि क्यों ना मैं तुम्हें कुछ और दिनों तक जीने दूं। तो जिस पर शिया कहती है कि इस बार तुम मुझे कितने दिनों तक जीने दोगे? जिसे सुनकर बादशाह थोड़ा सोचता है एंड then कहता है कि शायद पूरी ज़िंदगी भर यानी कि लाइफ टाइम तक। आफ्टर that वो दोनों एक दूसरे को देखकर स्माइल करते हैं। वहीं दूसरी तरफ हम कैट डीमन हायून को देखते हैं जिसका ब्लड एक जगह पे इकट्ठा हो रहा होता है एंड then वो सारा ब्लड जाकर जॉजिंग की बॉडी से इकट्ठा हो जाता है, मतलब कि जुड़ जाता है। जिसके बाद जॉजिंग अपनी आंखें खोलता है एंड उसकी आंखें कम्प्लीटली ब्लैक होती हैं। आफ्टर that ये सीन यहीं पे कट हो जाता है। Then next scene में हम शिया को देखते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा फेमस हो चुकी होती है, क्योंकि उसने the life of the white fox नाम की कहानी लिखी थी जो कि उसकी एंड बाय शाओ की थी एंड वो काफ़ी फेमस हो चुकी थी। और जिसके बाद शिया ने उसका सीजन टू भी लॉन्च कर दिया था। और the life of the white fox के सीजन टू के कॉपीराइट के लिए उसे काफ़ी सारे कॉल्स आ रहे थे। जिसके बाद शिया सामने देखते हुए कहती है कि Bai Shao and Shiya season two में अपनी लव लाइफ को स्टार्ट करेंगे।
और सीजन टू में एक काफ़ी हैंडसम पर्सन भी आने वाला है। मेरी फ्रेंड सी चैन, नानजियाओ एंड जॉजिंग ये सब तो सीजन टू में रहने ही वाले हैं। So see you in season two. जिसके बाद हमें सामने एक स्क्रीन दिखाई जाती है जिसमें लिखा होता है कि the life of the white fox season two to be continued. And इसी के साथ हमारा ये ड्रामा एंड पार्ट फिफ्टीन यहीं पे ख़त्म हो जाता है। एंड गाइस इस ड्रामा का सीज़न टू आई थिंक कि दिसंबर में लॉन्च होने वाला है ट्वेंटी ट्वेंटी वन में। सो इस ड्रामा के लॉन्च होने के कुछ दिनों बाद मैं इसे भी एक्सप्लेन कर दूंगी, बट फिर भी तब तक आप लोग comment सेक्शन में लिख सकते हो सीज़न टू, ताकि मुझे पता चले कि आखिर आप में से कितने लोगों को इसका सीज़न टू चाहिए। Thank you so much guys for watching my explanation. Stay safe and healthy. Bye bye and see you soon. मैं बहुत जल्दी वापस आने वाली हूँ एक नए ड्रामा को लेकर।